नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Geekay Gyan में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको परचेस इनवॉइस में या सेल्स इनवॉइस में किसी भी एक को हम ले लेते हैं के अंदर हमें अगर item invoice, accounting and voucher, आप यहाँ पे देख रहे होंगे विंडो पे ये तीन आइटम आपको शो हो रहे हैं। एक आप देख रहे हैं item invoice, accounting invoice as voucher. Item invoice का मैंने वीडियो पहले बनाया हुआ है, अकाउंटिंग इनवॉइस का ही मैंने पहले बनाया हुआ है। आज मैं आपको एज वाउचर कैसे बनाया जाता है, ये मतलब बेसिकली क्यों है, क्यों बनाया जाता है या बनाना चाहिए नहीं चाहिए, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। नॉर्मली लोग क्या करते हैं, जैसे हम बेसिकली कोई टैली पे काम करते हैं तो हर किसी का टैली पे काम करने का प्रेफरेंस अलग अलग होता है। तो ये जो आप मोड देख रहे हैं टैली का, आइटम इनवॉइस, अकाउंटिंग इनवॉइस, इस मोड पे काम करना अच्छा लगता है, जहाँ पे हमने इनवॉइस नंबर डाला है, फिर आगे हम सपोज कीजिए डेट डालते हैं, जो भी हम 19 है तो हम आज का डेट डाल देते हैं, और यहाँ पे हम पार्टी का नेम सेलेक्ट करते हैं, जैसे ये ABA company हो गई, या हमने आइटम ले लिया कोई सा भी, और ये हमने प्रेस कर दिया, इसमें ये हमारा रेट आ गया। और इस पर अगर सपोज टैक्सेबल आइटम है तो हमें टैक्स कैलकुलेट करना है, और अगर नहीं है तो नहीं करना है। ये तो एक अपन बनाते हैं परचेज़ का फॉर्मेट है, परचेस इनवॉइस या सेल्स इनवॉइस बनाने का। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, इस फॉर्मेट को काम ना करके इसमें एज ए वाउचर जैसे आप देख रहे हैं इस तरीके से उनको काम करना पसंद आता है। जैसे ये कैसे होता है इसका फॉर्मेट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप देखिए, यहाँ पे थोड़ा सिनेरियो यहाँ पे चेंज हो गया। चेंज लाइक कि पहले हमारा ऊपर हम जो भी हमारा नंबर है वो तो सेम आएंगे, पार्टी का जो नाम होगा ना वो ऊपर ना करके नीचे। ये हो गया double entry मोड, इसको कहा जाता है double entry मोड। लाइक कि आपको किसको डेबिट करना है वो यहाँ पे आप देखिए टू आ गया और बाय आ गया। अगर आपको यहाँ पे टू और बाय नहीं समझ में आता है तो आप इसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, और ये यहाँ पे use credit and debit instead of to oblique by, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगता है। तो किसी किसी को डेबिट एंड क्रेडिट कंफर्टेबल लगता है तो डेबिट एंड क्रेडिट अपन डाल देते हैं। तो इस वाले फॉर्मेट के अंदर हमें यहाँ पे आइटम, पार्टी ने जो हमसे आइटम परचेज किया है उसकी टोटल वैल्यू, मान लो टोटल वैल्यू है 42 या 2540, हमने यहाँ पे डाल दी, ठीक है। ये रेफरेंस क्रिएट हो गया। अब यहाँ पे आएगा परचेज। अब इस परचेज में जीएसटी एग्जेम्प्ट आइटम है तो आप जीएसटी एग्जेम्प्ट आइटम में डाल दीजिए। अब अगर आपकी यहाँ पे ये आइटम, आप आइटम इनवॉइस बनाते हैं तो आपको यहाँ पे अपना आइटम डालना है, इसकी वैल्यू डालनी है। जैसे हम मान लेते हैं कि ये 2540 जो हमारा प्राइस है ये 508 रुपये है, 5 नग है हमारे 508 रुपये के रेट से, तो ये 2540 हो गया। इसमें क्या होता है, यहाँ पे आपको पहले टोटल जो आपका इनवॉइस है आपके पास उसकी वैल्यू डाल देनी है। उसके बाद परचेस जीएसटी है तो जीएसटी के साथ, अगर वो जीएसटी में एग्जेम्प्ट है तो जीएसटी एग्जेम्प्ट के साथ। मैं आपको दोनों फॉर्मेट अभी बता देता हूँ। अभी मैं आपको एग्जाम्पल जीएसटी एग्जेम्प्ट का दे रहा हूँ। तो यहाँ करके आप इसको ऐसे करके सेव कर सकते हैं, ठीक है। एक मोड तो ये हो गया कि हम वाउचर में वाउचर एंट्री करते हैं, जैसे एज वाउचर जहाँ पे लिखा हुआ है आप देख सकते हैं एज वाउचर। ये ऑप्शन कैसे है, चेंज वाउचर मोड, वो Ctrl+H से अपन देख सकते हैं। आप देखिए ऊपर आइटम इनवॉइस, ये आइटम से बन जाएगा। यहाँ पे हम दोबारा करते हैं अकाउंटिंग, तो यहाँ पे सिर्फ अकाउंटिंग का मतलब ये हुआ कि ओनली आपको यहाँ पे परचेस का लेना है, लाइक परचेस का हेड। अगर आइटम है तो परचेस के अंदर कौन सा आइटम आप परचेस कर रहे हैं वो आ जाएगा। और अगर सिर्फ आपका अकाउंटिंग है जिसमें आप इन्वेंट्री मेंटेन नहीं करते तो वहाँ पे सिर्फ ये अकाउंटिंग मोड पे आ जाएगा। अकाउंटिंग मोड करने के लिए अपने को Ctrl+H करके यहाँ पे अकाउंटिंग इनवॉइस करना है, तो यहाँ पे सीधा आपका परचेस का हेड सेलेक्ट होगा। और third one is as voucher, ये हो गया। इसमें अगर आपको इन्वेंट्री करना है तो आप इन्वेंट्री नीचे ऐड कीजिएगा, और अगर इन्वेंट्री नहीं करना है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। अब हम एक टैक्सेबल वैल्यू के साथ जीएसटी के साथ एक इनवॉइस बनाते हैं। तो इनवॉइस नंबर आप कोई सा भी डाल दीजिए, डेट आप अपने अकॉर्डिंग। अब जैसे मैंने ये पार्टी का नाम ले लिया। अब इसमें क्या है कि इसके अंदर आपकी इनवॉइस की टोटल वैल्यू आ जाएगी। पहले जो 2625 रुपये या मैंने एक अभी कैलकुलेशन करके बनाया हुआ है आपको समझाने के हिसाब से, तो हम मान लेते हैं कि इनके जो इनवॉइस की वैल्यू है जो इन्होंने हमने जो मटेरियल परचेस किया है वो है 2625 रुपये, तो वो हमने यहाँ पे डाल दी। रेफरेंस क्रिएट हो गया। रेफरेंस क्रिएट होने के बाद आपको यहाँ पे परचेस लेना है। अब अपना परचेज जीएसटी है तो हमने जीएसटी ले लिया। अब अगर आपको यहाँ पे आइटम इन्वेंट्री के साथ आप मेंटेन कर रहे हो तो आपको यहाँ पे आइटम डालना है, और अगर नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हो। देखिए हम इसको स्किप करते हैं तो ये सीधा बाहर आ गया। अब यहाँ पे हमारी जो वैल्यू है 2625, इसका हम 2500 रुपये टैक्सेबल वैल्यू है, और यहाँ पे हम डेबिट करेंगे SGST, ये हो जाएगा 125 डिवाइड 72 62.50 और CGST हो जाएगा 62.50। तो ऐसा पे इसको हम यहाँ पे इसको बाइफिकेट करेंगे। अब ये रहा विदाउट आइटम। अब मैं इसी में ही वापस करके आपको आइटम का बता देता हूँ कि आइटम का कैसे करेंगे। सिर्फ आपको इतना यहाँ पे करना है। यहाँ हम आ गए, यहाँ आप आइटम का ले लीजिए कुछ भी आपकी है सपोज, तो हमने यहाँ पे ये ले लिया है एक, और हमने दो पीस मान लेते हैं, और एक पीस हो गया अपना 1250 रुपये का। तो देखिए यहाँ 2500 रुपये आ गया। तो यहाँ 2500 आने के बाद ऊपर बाहर आपकी परचेस GST 5% और नीचे यहाँ पे आपको आइटम का बाइफिकेशन शो हो रहा है। और यहाँ पे आप जाकर के SGST CGST का लेकर के डेबिट कर देंगे। तो डेबिट डेबिट और क्रेडिट आपस में नीचे इक्वल होना चाहिए। और अगर कुछ आपके पॉइंट्स में डिफरेंस आता है, मान लीजिए यहाँ पे 2501 है या कुछ ऐसा है फिगर, तो यहाँ पे आप नीचे राउंड ऑफ में इसको सेट कर सकते हैं। नीचे हमने यहाँ पे राउंड ऑफ ले लेंगे। अब मैं इसको यहाँ पे ऊपर 2501 कर देता हूँ, 2501 कर लिया हमने। और यहाँ पे हमने इसको 62.50 और यहाँ पे CGST 62.50। अब नीचे थोड़ी देखिए थोड़ा डिफरेंस आएगा, तो हम यहाँ पे राउंड ऑफ ले लेंगे और वो डिफरेंस अपने आप एडजस्ट कर देगा। ये सब राउंड ऑफ का कैसे डेबिट और क्रेडिट कैसे होगा, वो जो भी आपका पॉइंट्स में डिफरेंस होगा ना, लाइक ये जो वैल्यू है इसका टोटल और इन तीनों का टोटल, जो भी डिफरेंस होगा वो यहाँ पे निकाल देगा। आप एक बात जरूर ध्यान में रखिएगा कि आपका जो टैक्स हो वो एज पर एक्चुअल काउंट हो। ये जो 62.5 62.5 है ना, ये 2500 पे काउंट किया हुआ है। तो टैक्स की कैलकुलेशन हमेशा एग्जैक्ट रखिएगा और 1-2 रुपये का फ़र्क आता है तो आप उसको राउंड ऑफ में कहीं पे एडजस्ट कीजिए। टैक्स में कभी भी मैनुअल फीडिंग मत कीजिए, let him come automatically. जो भी आपकी टैक्सेबल वैल्यू है वो उसके अकॉर्डिंग आना चाहिए, ठीक है। तो आपको कौन सा मोड अच्छा लगता है परचेस इनवॉइस या सेल्स इनवॉइस बनाने में, आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दो मोड मैंने आपको बताया अभी, एक हमारा ये वाउचर वाला हो गया, आपको वाउचर में काम करना इजी लग रहा है या एज आइटम कि हम यहाँ पे इनवॉइस नंबर डालते हैं, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे पार्टी का नाम डाल दिया और यहाँ आइटम डाल दिया। तो which one is comfortable for you, जिस पे आप ज़्यादा पसंद करते हैं। हर किसी का अलग अलग कंसेप्ट होता है, किसी को ज़्यादा इजी इस पे लगता है और किसी को इस वाले मोड पे इजी लगता है। तो मैं आपकी राय जानना चाहूँगा कि आपको कौन सा जो फॉर्मेट है, कौन सा ज़्यादा इजी लगता है काम करने में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरा वीडियो आपको ये अच्छा लगा हो, वीडियो में कुछ यूज़फुल जानकारी जो आपको पहले नहीं थी अभी मिली हुई हो, तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे इसको शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको कुछ और जानना हो तो। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।